Hello friends, welcome back to English with Asha ma'am. आज हम एक Paragraph की रीडिंग करेंगे और इसके थ्रू हम थर्टी प्लस न्यू वर्ड सीखेंगे। इस एक Paragraph के थ्रू आप थर्टी नए वर्ड सीख सकते हो। साथ में मैं एक एक वर्ड का मीनिंग भी बताऊंगी। इसके अलावा भी जो वर्ड्स हैं उसके भी मीनिंग हिंदी में बताऊंगी और जो भी सेंटेंस का स्ट्रक्चर होगा और ग्रामर रिलेटेड कॉन्सेप्ट होंगे वो भी साथ में आपको समझाऊंगी। वीडियो आपके लिए ओवरऑल बहुत हेल्पफुल रहेगा। तो इसी के साथ आप वीडियो को कर लीजिए लाइक अभी से, और अगर पसंद आएगा तो शेयर ज़रूर करना। चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब भी कर लेना अगर आपको यहाँ पोस्ट किए गए वीडियोस पसंद आते हैं तो। तो आइए शुरू करते हैं। Value of friendship. Now friendship means दोस्ती। वैल्यू का मतलब होता है कीमत, दोस्ती की कीमत। इसके ऊपर हम दोस्ती की कीमत के ऊपर एक Paragraph पढ़ते हैं। Friendship is a priceless treasure. Treasure तो Friendship दोस्ती इज है a priceless treasure. Treasure means खजाना, और कैसा खजाना है? प्राइसलेस। नाउ प्राइसलेस जो है ये यहाँ पे एडजेक्टिव है क्योंकि ट्रेजर खजाना ये नाउन है, नाउन को डिस्क्राइब कर रहा है ये वाला वर्ड प्राइसलेस। इसका मतलब होता है बहुत ही कीमती, जिसके ऊपर हम प्राइस टैग नहीं लगा सकते। प्राइसलेस जो बहुत ही अमूल्य होता है उसकी कीमत नहीं आंकी जा सकती। तो Friendship भी एक ऐसा रिश्ता है जो कि एक खजाने की तरह है, जो कि बहुत कीमती है या अमूल्य है। जैसे माँ का प्यार होता है, मदर्स लव इज प्राइसलेस, क्या उसको हम पैसों में तोल सकते हैं? नहीं। इसी तरीके से Friendship के लिए भी बोला गया है, वो है एक बहुत ही कीमती खजाना। That enriches our lives in profound ways. That जो कि, ये कंजंक्शन है, दो क्लॉजेस को या दो सेंटेंसेस को ये जोड़ता है। दैट जो कि एनरिचेस बढ़ाता है our lives in profound ways. Ways मतलब तरीकों से, वेज है तो प्लूरल है, तरीकों से, किस तरीके के? प्रोफाउंड कई, बहुत सारे तरीकों से, आवर लाइव्स हमारे जीवन के। पूरे सेंटेंस को समझेंगे। Friendship is a priceless treasure that enriches our lives in profound ways. दोस्ती एक अमूल्य खजाना है, बहुत ही कीमती खजाना है जो कि हमारे जिंदगी को कई तरीकों से एनरिच करता है, बढ़ाता है और भी रिच बनाता है। इट इज अ बॉन्ड. यहाँ पे भी देख लीजिए, Friendship जो है ये सिंगुलर सब्जेक्ट है, तो जो वर्ब यहाँ लगा है एनरिचेस, इसमें क्या है verb first form plus S या ई एस, क्योंकि सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ सिंगुलर वर्ब आता है। तो अगर हम जैसे हम बोलते हैं फ्रेंडशिप्स, तो एनरिच आएगा फिर, बट यहाँ पे फ्रेंडशिप है, सिंगुलर है, तो वर्ब में भी क्या होगा, वर्ब फर्स्ट फॉर्म में एस या ई एस जुड़ जाता है। और ये जो है पूरा का पूरा स्ट्रक्चर जो है वो सिंपल प्रेजेंट टेंस में है। प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस भी इसी को कहते हैं। It is a bond built on trust, loyalty and mutual respect. ये जो है अब प्रोनाउन यूज किया है हमने सेकंड सेंटेंस में, नाउन के बदले हम प्रोनाउन यूज करते हैं। It friendship को ही बोला है, फ्रेंडशिप है एक बॉन्ड, बॉन्ड मीन्स रिश्ता, बिल्ट सेकेंड फॉर्म है ये बिल्ड का, so it is a bond built on, जो कि बनाया गया है ऑन के ऊपर, किसके ऊपर, ट्रस्ट विश्वास, लॉयल्टी वफादारी एंड म्यूचुअल रिस्पेक्ट, म्यूचुअल मतलब आपस में और रिस्पेक्ट सम्मान। तो ये जो एक रिश्ता है वो बनाया गया है विश्वास, वफादारी और आपसी सम्मान के ऊपर। True friends provide a support system. Now true friends जो बहुत ही असली फ्रेंड्स होते हैं, असली दोस्त जो होते हैं, सच्चे दोस्त होते हैं जो प्रोवाइड। अब देखिए यहाँ पे प्लूरल सब्जेक्ट है ट्रू फ्रेंड्स, जो सच्चे दोस्त होते हैं, तो यहाँ पे क्या हुआ, ये प्लूरल फॉर्म में यूज हुआ वर्ब। और अगर सिर्फ होता ट्रू फ्रेंड तो क्या होता, प्रोवाइड्स। यहाँ पे प्लूरल सब्जेक्ट है तो क्या बनेगा, प्लूरल वर्ब आएगा। ट्रू फ्रेंड सच्चे मित्र, सच्चे दोस्त जो होते हैं वो प्रोवाइड करते हैं या देते हैं एक support system. Now support system इसका मतलब होता है कि साथ देने वाले, जो हमको सपोर्ट देते हैं, हमारा साथ देते हैं, उतराव चढ़ाव हमारी ज़िंदगी में जो भी मुसीबत के समय, अच्छे समय में, हर समय हमारा सपोर्ट सिस्टम बने रहते हैं, साथ देने वाले लोग। ड्यूरिंग के दौरान, लाइफ्स, ये अपोस्ट्रोफी एस है तो ये इसका मतलब है कि जीवन के, तो ये जो अपोस्ट्रोफी एस का मतलब का, के, की, तो जीवन के अप्स एंड डाउन्स, ये एक फ्रेज है, बहुत अच्छी फ्रेज है। इसका मीनिंग होता है कि जीवन के उतार चढ़ाव। अप्स मतलब जब हमारा अच्छा टाइम चल रहा है, डाउन्स जब हमारा बुरा टाइम चल रहा है, तो अप्स एंड डाउन्स ये फ्रेज का मतलब होता है जीवन के उतार चढ़ाव, अप्स एंड डाउन्स। तो सच्चे दोस्त जो होते हैं वो जीवन के या जिंदगी के उतार चढ़ाव में हमें उतार चढ़ाव के दौरान हमें सपोर्ट सिस्टम प्रदान करते हैं। सपोर्ट सिस्टम मतलब साथ देते हैं हमारे जीवन के उतार चढ़ाव में। Offering a shoulder to lean on. Offering means देना और शोल्डर टू लीन ऑन इसका मतलब है सुख दुख बांटना and a listening ear. So listening ear इस फ्रेज का मतलब होता है कि जो हमारी बातों को ध्यान से सुनता है, दैट मीन्स वो हमको दे रहा है लिसनिंग ईयर। इसका सेंटेंस जैसे बोल सकते हैं, she provides me a listening ear, वो मेरी बातें ध्यान से सुनती है। तो इस सेंटेंस का यहाँ पे मतलब ये हुआ, दोस्ती क्या होती है, offering a shoulder to lean on, हमारे सुख दुख बांटती है, एंड अ लिसनिंग ईयर। अभी फ्रेंड्स की बात हो रही है तो हमारे दुख में सुख में वो साथ मिलके उसे बांटते हैं और कोई भी बात हो उसको ध्यान से सुनते हैं। मतलब हमें हमेशा हमारे लिए तैयार रहते हैं हमारी बातों को सुनने के लिए और हमारे सुख दुख को बांटने के लिए। They share in our joys, celebrate our achievements and stand by us during challenges. They दोस्तों के लिए बोला गया है, दे शेयर। तो देखिए यहाँ पे दे प्लूरल सब्जेक्ट है तो प्लूरल वर्ब आया शेयर। दे शेयर, वो लोग दोस्त, दोस्त लोग शेयर बांटते हैं इन आर जॉयज, हमारे खुशियों को, सेलिब्रेट मनाते हैं हमारी अचीवमेंट्स उपलब्धियों को, जो भी हम पाते हैं अचीव करते हैं लाइफ में, उनको हमारे दोस्त लोग भी मनाने लग जाते हैं, जैसे कि उन्होंने ही वो सफलता प्राप्त की हो या पाई हो, उनको ही वो सफलता मिली हो। And stand by us, stand by दुख सुख में साथ देना, स्टैंड बाय अस हमारे साथ खड़े रहते हैं ड्यूरिंग के दौरान चैलेंजेस चुनौती, और कोई चुनौती आए, कोई मुश्किल आए हमारे सामने तो भी वो इसके दौरान भी हमारे साथ बिल्कुल खड़े रहते हैं। Friendship fosters a sense of belonging. Friendship दोस्ती, फॉस्टर्स मीन्स पोषण करना या पालना पोसना या बढ़ाना, बड़ा करना, अ सेंस ऑफ बिलोंगिंग। और सेंस ऑफ बिलोंगिंग का मतलब हुआ कि अपनापन दिखाना। तो जो Friendship दोस्ती होती है वो बढ़ाती है एक अपनेपन की फीलिंग को। Reducing feelings of isolation and loneliness. Reducing कम करना, feelings of isolation. Now isolation मतलब जब हम दूसरों से बिल्कुल अलग महसूस करते हैं, अकेला महसूस करते हैं, उसको बोलते हैं आइसोलेशन। और लोनलीनेस अकेलेपन को बोलते हैं। तो Friendship जो है दोस्ती, सबसे पहले तो ये अपनेपन की भावना को और बढ़ाती है और कम करती है, रिड्यूस करती है हमारी भावनाएं जिसमें कि हमें कभी-कभी दूसरों से अलग रहना पसंद आता है या अकेलापन पसंद आता है। लेकिन जब अगर हमारे दोस्त होंगे तो वो हमको ये वाली भावनाएं महसूस होने ही नहीं देंगे, क्योंकि वो क्या करते हैं, अपनापन, हमें अपनापन दिखाते हैं। तो हमारी जो फीलिंग्स कभी-कभी हमको लोगों से अलग रहना पसंद होता है, अकेलापन हमें पसंद आता है, ये सब फीलिंग्स जो होती है वो बिल्कुल ही रिड्यूस, कम हो जाती है और हम दोस्तों की कंपनी में रहना बहुत पसंद करते हैं। It adds a vibrant and colourful dimension to our journey through life. तो एड्स जोड़ती है, वाइब्रेंट उत्साह से भरा, और डायमेंशन हो गया पहलू। तो ये जो है ऐड मतलब जोड़ती है एक उत्साह से भरा और रंगीन पहलू to our journey through life. हमारी जीवन की यात्रा जो होती है उसमें एक उत्साह से भरा और रंगीन पहलू को जोड़ देती है। डायमेंशन नाउन है, पहलू, कैसा पहलू, वाइब्रेंट, कलरफुल, ये इसको डिस्क्राइब कर रहे हैं तो ये दोनों वर्ड्स हैं एडजेक्टिव। और ये इट है, देखिए सिंगुलर है, सब्जेक्ट सिंगुलर है तो यहाँ वर्ब भी हमने सिंगुलर फॉर्म में यूज किया है। It adds a vibrant and colourful dimension to our journey through life. The value of friendship extends, extends beyond shared experiences. Value कीमत, ऑफ फ्रेंडशिप दोस्ती की कीमत जो होती है वो एक्सटेंड मतलब बढ़ती है या बढ़ाती है, बियॉन्ड, बियॉन्ड मीन्स के परे, मतलब इससे भी ज्यादा, शेयर्ड एक्सपीरियंसेस, शेयर मतलब जब हम बांटते हैं अपने अपने अनुभव, तो जो दोस्ती की जो कीमत है असली वो तो आपस में बांटे हुए जो अनुभव हैं उससे भी ज्यादा है। एक्सटेंड्स बियॉन्ड मतलब वो बढ़ती है, बियॉन्ड इससे भी परे, जो हम रोज रोज की लाइफ में हम एक दूसरे के साथ अपने अनुभव शेयर करते हैं, लेकिन जो असली फ्रेंडशिप है वो तो इससे भी बहुत ज्यादा है, कहीं ज्यादा है, इससे परे है। It is a source of comfort, understanding and unwavering companionship. तो यहाँ पे बताया हुआ है कि क्या है उससे ज्यादा। इट इज अ सोर्स, ये तो स्रोत है, कंफर्ट आराम का, अंडरस्टैंडिंग आपसी समझ का, एंड अनवेवरिंग कंपेनियनशिप, कंपेनियनशिप दोस्ती, और किस तरीके की दोस्ती, अनवेवरिंग जो अटल है, जिसे कि डगमगा नहीं सकते, हिला डुला नहीं सकते, कम नहीं कर सकते। तो ये जो है कंपेनियनशिप यहाँ पे नाउन है और नाउन को एडजेक्टिव डिस्क्राइब कर रहा है अनवेवरिंग। यहाँ से एक बार फिर से पढ़ेंगे।
The value of friendship extends beyond shared experiences. It is a source of comfort, understanding and unwavering companionship. True friends are a rare gem. ये बहुत अच्छी लाइन है दोस्तों के बारे में कि सच्चे दोस्त जो होते हैं, देखिए यहाँ पे ट्रू फ्रेंड्स है, प्लूरल है, तो हमारा हेल्पिंग वर्ब भी प्लूरल यूज किया गया है, are, are a rare gem. Gem मतलब जो कीमती पत्थर होता है, हीरा, तो दुर्लभ और रेयर हो गया दुर्लभ। जेम नाउन है, नाउन को डिस्क्राइब कर रहा है ये वाला वर्ड, रेयर एडजेक्टिव है ये, तो रेयर मतलब जो बहुत मुश्किल से पाया जाता हो, तो इस तरीके का एक हीरा है। जो सच्चे दोस्त होते हैं वो एक दुर्लभ हीरे की तरह हैं जो बहुत कम मिलते हैं, रेयर, कभी-कभी मिलते हैं। And nurturing these connections is a rewarding and essential part of our existence. अब यह नर्चरिंग, ये बहुत अच्छा वर्ड है, नर्चरिंग मतलब इसी को आगे पनपने देना, पालना पोसना इस फ्रेंडशिप को। दीज कनेक्शंस, कनेक्शन मीन्स संबंध, तो इन संबंधों को आपस में और भी पनपने देना, पालना पोसना और आगे बढ़ाना is a rewarding and essential part. Essential जरूरी, पार्ट हिस्सा, रिवॉर्डिंग मीन्स खुशी देने वाला। तो ये क्या है, ऐसा संबंध है एक खुशी देने वाला और जरूरी हिस्सा हमारी एग्जिस्टेंस मीन्स अस्तित्व, जो हमारा अस्तित्व है उसका सबसे जरूरी हिस्सा और खुशी देने वाला हिस्सा क्या है, यही दोस्ती। और जो हमारे सच्चे दोस्त हैं वही जो कनेक्शंस हैं हमारे दोस्तों के साथ, जो हमारे संबंध हैं, वही जो है खुशी देने वाले हैं और एक बहुत ही ज़रूरी हिस्सा है हमारे अस्तित्व का, हमारे जीने का, जो हम एग्जिस्ट कर रहे हैं अभी। तो दोस्तों के बिना तो ये पूरी लाइफ हो जाएगी बिल्कुल डल, बोरिंग हो जाएगी। तो ये जो ट्रू फ्रेंड्स हैं ये तो एक दुर्लभ हीरे की तरह हैं जो कभी बड़ी मुश्किल से मिलता है, इसीलिए हमको इसे और पनपने देना है। यही दोस्ती, यही कनेक्शंस जो हैं ये खुशी देने वाले हैं और बहुत ही महत्वपूर्ण पार्ट हमारे अस्तित्व का। तो इसी प्राइसलेस ट्रेजर को, दोस्ती के इस कीमती खजाने को, बहुमूल्य खजाने को पकड़ के रखिए, अपने साथ संजो के रखिए। आई होप फ्रेंड्स आपको आज का जो पैराग्राफ है वो पसंद आया होगा और काफ़ी अच्छी vocabulary आपने इसके थ्रू सीखी होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you friends for watching. See you next time.